पेमिना में से इंडिया निकिता पूर्वाल महाकाल के दर्शन के लिए पहुँची थी लेकिन ताज पहन कर महाकाल के दर्शन करने से बड़ा बवाल हो गया उजयन इस्थित महाकाल मंदिर में ताज पहन कर दर्शन करने पर विवाद हो गया पेमिना मिस इंडिया निकिता पूर्वाल ने ताज पहन कर महाकाल के दर्शन हिये हैं जिसको लेकर महाकाल मंदिर के पुजारी महेश शर्मा ने इस पर आपत्ती जटाई है उन्होंने कहा कि भगवान महाकाल अवंतिका के राजा माने जाते हैं और उनके सामने किसी भी व्यक्ति को सिर्फ पर पगड़ी तोपी या ताज पहन कर जाने की अनुमती नहीं है क्योंकि इससे मंदिर की मर्यादा का उलंखन होता है जो हमारी उज्जेन की ही बालिका है वो मिस इंडिया भनी है और उसको जो ताज मिला है वो गर्वकी बाते उज्जेन के लिए और भगवान महाकाल उसे और यशश भी भी करें लेकिन उस ताज का भगवान महाकाल के समक्ष पहन के जाना कम से कम थोड़ी सी मर्यादा के अनुकुली है वो वहाँ जाकर वो ताज हातों में ले जाके भगवान महाकाल की यदि शरण में रख के और उसे प्रातना करती तो उससे उसका मान भी बढ़ता सम्मान भी बढ़ता और ताज जो है उसके जो सर पे आया है वो सदेव बना भी रहे ऐसी भगवान से प्रातना थी लेकिन मर्यादा के अनुकुल ऐसे लोगों को काम करना चाहिए फैमिना में सिंधिया मध्यप्रदेश के उज्जैन के महाकाल मंदिर में दर्शन के लिए पहुची थी जिस वक्त निकिता दर्शन कर रही थी उस वक्त उनके सर पर ताज था उन्होंने ताज पहन कर महाकाल के दर्शन किये अब इसे लेकर नया विवाद शुरू हो गया है महाकाल मंदिर के महेश पुजारी ने मिस निकिता के मंदिर दर्शन को लेकर सवाल खड़े किये और कहा कि महाकाल मंदिर की कुछ मर्यादा है यहां का एक प्रोटोकॉल भी है और एक ड्रेस कोड भी है ड्रेस कोड जो है उसकी मर्यादा का पालन करना होता है भगवान महाकाल अवंतिका के राजा है और राजा के सामने जाने के कुछ नियम होते हैं जिनका ध्यान रखना जरूरी है महाकाल के सामने ना तो पगड़ी बांध कर ना सिर पर कफन या कपड़ा बांध कर और ना टोपी पहन कर जाते हैं ये महाकाल महराज के राजा धिराज की मर्यादा है और उसका पालन भी मंदिर समीती समय समय पर करती है लेकिन जिस वक्त फेमिना मिस इंडिया निकिता पूरवाल दर्शन कर रही थी तो उन्होंने ताज पहना हुआ था जिसको लेकर अब सोशल मीडिया में जम कर चर्चा हो रही है कुछ लोग का कहना है कि हो सकता है फेमिना मिस इंडिया निकिता पूर्वाल को इन नियमों के बारे में जानकारी न हो और वो अंजाने में ताज भेंकर दर्शन के लिए पहुच गए वही कुछ लोगों का कहना है कि निकिता को भगवान महाकाल के दर्शन के पहले नियमों के बारे में पता होना चाहिए था और उन्हें माफी मांगनी चाहिए हकीकत चाहे जो हो लेकिन सोशल मीडिया में ये वीडियो तीजी से वायरण हो रहा है और लोग इस पर खूप चर्चा कर रहे है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन और इसी पुरे घटना क्रम को लेकर महकाल मंदर में ताज पहन कर दर्शन करने पर मिस इंडिया निकिता पूर्वाल ने बयान भी दिया वो अपने पिता के सामने क्राउन पहन कर गई उनकी माने तो वो ये बताने के लिए गई थी कि आपकी बेटी ने सफलता हासिल कर ली है बाबा महकाल को क्राउन अर्पित करने का भी सवाल पूछा गया जिससे वो बच्चती नज़र आई अपर ऐसे ही बनाया रखाए मैं यही कहना चाहूँगे कि महकाल बाबा की वज़े से आज मैं हूँ जो वो हूँ मैं उनकी बेटी हूँ तो मैं अपने पापा के सामने भी एक राउन पैन की गई उन्हें बताने के लिए कि देखो आपने जो मुझे बनाया मैं आज में हूँ तो बाबा के सामने में क्राउन पैन की गई उन्हें दिखाने के लिए कि बाबा आपकी बेटी कुछ करके आई है और मुझे पता है बाबा का पूरा आशिराद मुझ पर है और वोर्ल्ड का क्राउन भी मेरे सिर्फ है ऐसे ही बनाया रखाए